The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
So gout यानी high uric acid के वजह से आर्थराइटिस जब हो जाता है तो आपको डाइट में काफ़ी सारे चेंजेस बताए जाते हैं। कौन सा एक्चुअल फैक्चुअल कौन है, कौन सा मिथ है, कौन सी चीज़ में बात है, किसमें लॉजिक है, किसमें साइंटिफिक रीजनिंग है, अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। कौन से खाने पीने की चीज़ सही है, कौन सी बुरी है। gout जैसे बहुत पेनफुल चीज़ है, होता इसलिए uric acid बढ़ रहा है, जाके जॉइंट में क्रिस्टल्स जमा हो रहे हैं, आर्थराइटिस हो रहा है, जॉइंट ख़राब हो रहा है वहाँ पर। और uric acid बनता है एक प्यूरिन नाम के अमाइनो एसिड से, और ये प्यूरिन अमाइनो एसिड जो है ये एक तरीके का प्रोटीन है। सो ये प्रोटीन जो है ये आप किसी कुछ तरीके के खाने पीने की चीज़ों में ज़्यादा होता है, और यूरिन uric acid उन प्रोटीन से बन के एलिमिनेट हो जाता है आपकी बॉडी से यूरिन से, तो किडनी निकाल देती है। सो, जिनको gout है वो uric acid कम करने के लिए uric acid हाई वाली प्यूरिन वाली चीज़ें कम खाएंगे तो लॉजिक बन जाता है, और किडनी को हेल्दी रखने वाली चीज़ें रखेंगे करेंगे तो लॉजिक बन जाता है। वेरी वेरी सिंपल चीज़ें। सो, जिनको gout है उनको gout diet जनरली नीड हो, वैसे ज़रूरत नहीं होती कायदे से, क्योंकि दवाई काफ़ी होती है मैनेज करने के लिए, लेकिन फिर भी gout diet रख लेना बेहतर होता है। gout diet डिज़ाइन की जाती है ताकि आपको एक हेल्दी वेट मेंटेन रखें, आप हेल्दी खाना खा पाएँ और कुछ प्रकार के हाई प्यूरिन वाली चीज़ें कम खाएं और अवॉइड करें, और कुछ फूड खाएं जो कि कंट्रोल करने में मदद करेंगे आपके uric acid को। सो रूल क्या है, रूल ऑफ थंब है कि आपको हेल्दी फूड खाना है मॉडरेट प्रोपोर्शन में, नहीं हाई हाई मात्रा में नहीं। प्रिंसिपल है कि आपको वेट लॉस करना होगा, वजन बढ़ेगा तो gout के चांसेस बढ़ जाते हैं, हमने ऑलरेडी बताया है, ये रिसर्च में भी देखा गया है। वेट लॉस करते हैं तो प्यूरिन रिस्ट्रिक्टेड डाइट हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता, weight loss is important, right. Purine restricted diet obviously uric acid level कम करती है, लेकिन विथ वेट लॉस इसका इफेक्ट ज़्यादा आ जाता है। कॉम्प्लेक्स कार्ब्स ज़्यादा खाने हैं, eat more fruits and vegetables, whole grain ज़्यादा खाने हैं, फ्रूट्स वेजिटेबल होल ग्रेन जो कि कॉम्प्लेक्स कार्ब्स देते हैं, और फूड बेवरेजेस जिसमें सिंपल कार्ब्स हैं, हाई फ्रुक्टोज है, फ्रूट जूसेस जो बाहर आते हैं जिसमें शुगर डाली होती है, सिरप्स डाले होते हैं, वो नहीं खाना है, right. Unnatural sweet fruit juices जो है वो नहीं खाना, इवन नेचुरल स्वीट जूसेस नहीं खाना है, फ्रूट खाओ with the fibre, that is much better. पानी बहुत ज़रूरी रूल है, पानी खूब सारा पीना है। फैट्स आपको कट डाउन करने, सैचुरेटेड फैट जो रेड मीट वाले हैं, फैटी पोल्ट्री वाले हैं, यानी एग योक हो गया, फैटी डेयरी हो गई, यानी दूध की जो मलाई है ये ख़राब करेगी, तो दूध लेना है बिना मलाई का, स्किम्ड वाला मिल्क, अभी हमको बताएंगे स्किम्ड मिल्क लेना है। Skimmed milk is very good ladder, it decreases, it reduces your uric acid levels, ये देखा गया है gout में मदद करता है। प्रोटीन्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन प्रोटीन लेना है आपको लीन मीट से, लीन मीट या लीन प्रोटीन्स लेना है, लो फैट डेयरी लेना है, पोल्ट्री ले सकते हैं, एग वाइट ले सकते हैं, दालें खा सकते हैं, दाल खा सकते हैं, बिल्कुल खा सकते हैं लिमिटेड मात्रा में, ये नहीं कि तीनों टाइम दाल खा रहे हैं, दो दो किलो दाल खा रहे हैं, ऐसा नहीं, वन एक टाइम दिन में दाल खा सकते हैं, वन और टू सर्विंग्स, दैट्स ओके। कौन सी चीज़ें नहीं खानी है, राइट, ये बेसिक चीज़ें हैं। Specific food number one is an organ meat. Organ meat यानी जैसे लिवर किडनी लोग खाते हैं, कलेजी फलेजी, वो नहीं खाना है, और वो बहुत हाई होता है प्यूरिन्स में। रेड मीट नहीं खाना है, मटन नहीं खाना है, बीफ नहीं खाना है, लैम्ब पोर्क नहीं खाना है, सी फूड नहीं खाना है, sea food shellfish, sardines, tuna fish, ये भी काफ़ी ज़्यादा होता है प्यूरिन्स में, राइट। हाई प्यूरिन वेजिटेबल्स आती हैं, कुछ वेजिटेबल्स आती हैं, वो होती हैं स्पिनिच, एस्पैरेगस, स्पिनिच पालक और एस्पैरेगस, एस्पैरेगस को हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। अल्कोहल बंद करना है, अल्कोहल स्पेशली बियर और डिस्टिल लिक्वर्स बहुत ज़्यादा मात्रा में gout के प्रॉब्लम्स बढ़ा देते हैं। मॉडरेट कंजम्पशन फिर भी कभी कभार वाइन का चल जाएगा, वाइन का, अल्कोहल में दारू नहीं, वाइन चल जाएगा वो नहीं, राइट। वाइन भी, वाइन रिस्क नहीं बढ़ाता, लेकिन ठीक कोई नहीं करता यहाँ पर, ठीक है ना, याद रखिए। अल्कोहल लिमिट करना है, बियर बंद करनी है कब पक। शुगरी फूड अवॉइड करना है, कोई भी स्वीटेंड बेकरी प्रोडक्ट हो, कैंडीज हो, सीरियल हो, unnatural natural sweet fruit juice हो, कोला कोल्ड ड्रिंक हो, बंद। विटामिन सी हेल्प करेगा uric acid कम करने में, तो विटामिन सी की tablets 500 milligram vitamin C supplement कर सकते हो आप पर डे, डिवाइडेड डोसेज में, या ट्वाइस अ डे भी कर सकते हो। कॉफ़ी हेल्प करेगी, कुछ रिसर्च में देखा है कॉफ़ी इन मॉडरेशन हेल्प करती है gout को और uric acid को कम करने में। कॉफ़ी आपको अगर दूसरे किसी कंडीशन में प्रॉब्लम नहीं है तो कॉफ़ी लीजिए। चेरीज हेल्प करेगी, चेरीज बहुत अच्छे हैं, वो भी रिस्क और uric acid का प्रॉब्लम कम करती है, तो चेरीज खाइए। Cherry, coffee, vitamin C, skimmed milk और लीन प्रोटीन, ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं आपके लिए खाने के लिए, याद रखिए। पानी बहुत ज़रूरी है और complex carbs, fruits, vegetables, whole grain भी, कितनी सारी चीज़ें होगी, दालें भी खा सकते हो। सो सैम्पल मेन्यू में ब्रेकफास्ट में कोई होल ग्रेन की चीज़ ले ली, लो फैट मिल्क ले लिया, स्ट्रॉबेरीज या कोई चेरीज खा ली, कॉफ़ी ले ली, पानी ले लिया। लंच में आपने कुछ चिकन ब्रेस्ट ले लिया, chicken breast is lean meat, याद रखिए, चिकन ब्रेस्ट ले लिया, या होल ग्रेन, होल ग्रेन या मल्टी ग्रेन रोटी खा ली, और उसके साथ में सैलेड्स और सब्जी या कोई नट्स भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। और विनेगर और, और ऑलिव ऑयल की ड्रेसिंग डाल के बढ़िया सैलेड बना लो, विनेगर सैलेड में डालो, राइट।
<clears throat> लो फैट मिल्क ले सकते हो, लो फैट मिल्क का बना हुआ दही, लस्सी, छाछ, पनीर ले सकते हो। आफ्टरनून में चेरीज खाओ, स्नैक ज़रूर खाओ पर बिस्किट नहीं, चेरीज खाओ, बिस्किट रस वो सब नहीं, पानी पियो अच्छी मात्रा में और फ्रूट्स खाओ, राइट। और डिनर में आप, जी हाँ, आप फिश में अगर खाना है तो सालमन खा सकते हो, <clears throat> फिशेज में कुछ फिशेज खा सकते हो, या एक टाइम कभी कभार खा सकते हो, ग्रीन वेजिटेबल्स खा सकते हो, बीन्स खा सकते हो, पालक नहीं खानी है, राइट। और होल ग्रेन्स खा सकते हो, वाटर, लो फैट योगर्ट ले सकते हो, कैफीन ले सकते हो, ये सब ले सकते हो। तो gout वाली ये सारी चीज़ें अगर आप खाएंगे तो आपके uric acid लेवल्स कम होते जाएंगे और gout आर्थराइटिस कम होता जाएगा, uric acid क्रिस्टल जो किडनी में किडनी स्टोन्स हैं वो भी कम होते जाएंगे। So gout diet along with limited calories, calorie restriction, regular exercise, ये भी बहुत ज़रूरी है, regular exercise, calorie restriction, calorie deficit और gout diet आपकी ओवरऑल हेल्थ बेहतर करेगी, आपको पतला भी करेगी, आपके रिस्क फैक्टर मैनेज करेगी और आप हेल्दी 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 होते जाओगे। Very simple, very easy. Thank you so much for watching. Stay connected, stay healthy.